कर लेंगे, रेक्टिलिनियर शुरू कर लेंगे, ठीक है। distance formula बेटा, chapter 28 distance formula. Distance formula क्या है? किन्हीं दो पॉइंट्स के बीच में A and B, suppose A के कोऑर्डिनेट्स जो हैं वो हैं x one y one and जो बी के कोऑर्डिनेट है एक्स टू वाई टू। तो जो ए बी डिस्टेंस है उसका फॉर्मूला क्या है? Root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। जरूरी नहीं है कि बच्चे ये एक्स टू वाई टू है, ये भी एक्स टू वाई टू हो सकता है। ओके, ये distance formula है, plus y two minus y one का whole square. Understood?
Yes sir.
Yes sir.
Okay, now we have to, uh, s-, uh, start from the ex-, exercise. Question number 1, find the distance between the following pair of points. First part, 2 points are there, minus 3, 6 comma 6 and 2 comma minus 6, A and B. This is x1 y1, this is x2 y2. A B distance formula का फॉर्मूला लिख देंगे, x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर।
Sir x two कभी भी आगे आएगा क्या?
क्या
सर एक्स टू और वाई टू आगे आएगा और एक्स वन पीछे।
नहीं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये फॉर्मूला है, चाहे दिस माइनस दिस कर दो बेटा, माइनस थ्री माइनस टू कर दो, चाहे टू माइनस माइनस थ्री कर दो। Two
Good evening sir.
Good evening जी। वाई टू माइनस सिक्स है, minus six whole square. What we get? Two plus three five, five का square. Yes Padmini, minus six minus six कितना आएगा बेटा?
Zero. हाय हाय शाबाश, माइनस
Sir twelve.
ट्वेल्व नहीं आएगा?
Twelve sir.
मुझे साथ में ले जाना एग्जाम में, ठीक है Padmini?
Sorry sir.
माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर पद्मिनी
One forty four.
प्लस का, क्योंकि स्क्वायर है तो नेगेटिव साइन प्लस हो जाएगा। ऐड किया, दोनों प्लस साइन है, 169 और 169 का स्क्वायर रूट 13, और साथ में यूनिट जरूर डाल देना।
Thirteen.
ये डिस्टेंस फाइंड हो गया पहला पार्ट।
Yes sir.
अभी इसका जो सेकंड पार्ट है, इसके चारों पार्ट्स में करवाऊंगा बेटा, क्योंकि किसी में अपॉन है, किसी में ए बी है, किसी में कुछ है। That's why. Here second part is A B, A के कोऑर्डिनेट्स हैं minus A minus B, B के कोऑर्डिनेट्स हैं A B. A B distance formula तो पता ही है आपको, अब मैं फॉर्मूला नहीं लिखूंगा। फर्स्ट में से first, A minus minus plus A हो जाएगा ना पद्मिनी,
हाँ sir.
Plus B plus B हो जाएगा,
Yes sir.
A plus A
Two A.
two A, two A का square, B plus B two B का square.
Two B.
What we get, 2a square is
Four A square.
and 2b square,
Four B square.
4 is common, what is left, a square plus b square.
A square plus B square.
4 में से 2 बाहर आ गया, अंदर क्या आ गया, a square plus b square. तो ये इतने यूनिट यहीं पे छोड़ देना है इसको, ये आंसर है बेटा हमारा।
सर ए प्लस ए कैसे आया?
हाँ जी, कैसे?
सर ऊपर A B equals root of A plus A whole square कैसे आया? ए माइनस और ए प्लस।
फॉर्मूला, फॉर्मूला नहीं पता आपको? बोलो, अभी फॉर्मूला बताया था ना, x two minus x one, A minus minus plus A, ये हो जाएगा ना, B minus minus plus B हो जाएगा।
हाँ। ओ हाँ, yes sir, yes sir. Yes sir.
थर्ड पार्ट बेटा, अपॉन में देख के डरना नहीं है, सिंपली एक लाइन ड्रॉ करो, ए बी मार्क कर दो, ए के कोऑर्डिनेट है three upon five and two, B के जो कोऑर्डिनेट्स हैं that is minus one upon five. Mixed fraction को ओपन कर लूं, फाइव वन टू बाय फाइव है, फाइव टू सेवन बाय फाइव आ जाएगा। Is it okay?
Yes sir.
Formula तो पता ही आप लिख लोगे। अभी फर्स्ट में से first minus, minus one upon five minus three upon five whole square plus seven upon five minus two whole square. अब जब तक एलसीएम लेके सॉल्व नहीं करेंगे तब तक हम आगे नहीं चलेंगे। इसका फाइव एलसीएम आ जाएगा, minus one minus three whole square, यहाँ पे फाइव एलसीएम आ जाएगा, seven minus ten whole square. Yes Padmini, minus one minus three कितना होगा?
Four.
Minus four, minus four आएगा ना पद्मिनी, ये फोर आएगा।
हाँ sir.
Seven minus ten,
Minus three.
very good.
माइनस फोर का स्क्वायर
Sixteen.
एंड फाइव का स्क्वायर
Twenty five.
प्लस माइनस थ्री का स्क्वायर
Nine.
एंड फाइव का square.
Twenty five.
Take the LCM, 25 is the LCM, same है तो 15 16 प्लस 9 ही आ जाएगा। Root twenty five upon root twenty five cut किया वन, रूट वन की वैल्यू कितनी होती है? वन होती है, one unit answer.
Yes sir.
अब रूट को देख के भी नहीं डरना, इसका जो फोर्थ पार्ट है वो उसमें रूट है ना,
Yes sir.
इसके कोऑर्डिनेट है root three plus one one और इसके zero comma root three. A B, A B first में से फर्स्ट माइनस या दिस माइनस दिस भी कर सकते हैं। Root three plus one minus zero कर दो बेटा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वन माइनस रूट थ्री कर दो, चाहे रूट थ्री माइनस वन लिख दो, चाहे वन माइनस रूट थ्री लिख दो, क्योंकि स्क्वायर है तो स्क्वायर पॉजिटिव कर देता है उसको। रूट थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर, क्योंकि जीरो तो कोई फर्क नहीं पड़ता हमें। ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या आएगा पद्मिनी?
A square plus B square plus two A B.
Root three का स्क्वायर प्लस वन का square plus two A B, two into root three into one. Same this one, A minus B का होल स्क्वायर, वन का स्क्वायर प्लस रूट थ्री का square minus two A B, two into one into root three. Open, root three का स्क्वायर थ्री, वन का square one, two into root three into one, two root three. Same way one का स्क्वायर वन, रूट थ्री का square three minus two root three, two root three, two root three cancel, three plus one four plus one five plus three eight, root eight आ गया। अब रूट एट में से टू बाहर आ जाएगा, टू रूट टू बच जाएगा, क्योंकि रूट एट के फैक्टर्स ये बनेंगे ना, two into two into two, तो एक टू बाहर आ जाएगा, two root two unit.
हाँ sir.
This is the answer. सारा सम समझ आ गया सारा कंप्लीट।
Yes sir.
यस सर आ गया।
अब जो distance formula है ना, सारी की सारी एक्सरसाइज इसी पे बेस्ड है। <clears throat> आर्यन, ओरिजिन के कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं?
सर याद नहीं है सर, सॉरी।
आर्यन, आर्यन, ओरिजिन बेटा जहाँ पे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस कट करते हैं, that is कॉल्ड
सर कौन सा चैप्टर है ये? सर कौन सा चैप्टर है ये?
distance formula बेटा। coordinate geometry किया है, ये पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या होंगे? ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस।
नहीं सर, वो वो नहीं किया सर। नहीं सर, coordinate geometry नहीं हुआ हमारा।
ओके,
सर मैं बोलूं?
हाँ जी कलंदर।
Sir zero. Zero.
Zero zero. जो एक्स और वाई के कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं और ओरिजिन के जीरो जीरो। अब उन्होंने क्वेश्चन में क्या लिखा है,
सर हमारा बहुत लॉस हुआ मैथ्स में।
कैसे? यस आर्यन, क्या बोल रहे हो?
सर हमारे टीचर थे वो, हमारा बहुत लॉस हुआ था मैथ्स में। हम आपके बारे में लेट में जाने थे, हमारे जो टीचर थे स्कूल में पढ़ाते थे वो बीच में चले गए थे, कहीं बाहर चले गए थे, तो फिर वो बाद में आए तो हम लोग को लॉस हो गया सर।
कोई बात नहीं बेटा, नाइन्थ तो अभी कंप्लीट होने वाली, एग्जाम कब है आपके
सर सेवन्थ मार्च को।
मैथ का? चलो इस बार तो जो हो गया हो गया, नेक्स्ट ईयर स्टार्टिंग से ही स्टार्ट कर लेना, ठीक है?
यस सर। यस सर, बिल्कुल sir. Yes sir.
Find the distance between the origin and the point this, origin 0 0 and minus 8 6। ये डिस्टेंस हमने फाइंड करना है। ए बी किसके equal? Formula is x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। फर्स्ट में से फर्स्ट माइनस, चाहे जीरो माइनस माइनस एट कर दो, चाहे माइनस एट माइनस जीरो कर दो, तुम्हारे पे डिपेंड है कि हम कैसे कर सकते हैं। प्लस जीरो माइनस सिक्स का होल स्क्वायर। सौम्या, सौम्या,
Yes.
आ, बच्चे एक तो माइक ऑफ कर लो, ठीक है?
Okay.
और एक ये हमारा distance formula चैप्टर चल रहा है सेलिना में से, ठीक है? Saumya, are you listening?
Okay.
Okay. 64 plus 36 is 100। Saumya, 100 का स्क्वायर रूट कितना होता है? Saumya, what is the square root of 100? 100 का square root is, Padmini,
Sir.
what is the square root of 100?
10.
10. 10 unit is the distance AB. ये तीनों पार्ट्स हो जाएंगे बेटा सेकंड सम के, ओरिजिन और इसके बीच में।
हाँ सर।
अभी next sum, third sum, the distance between the point this and this is G five, find x. सबसे पहले क्या करना है, एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है, 3 1 एंड 0 एक्स। इसके बीच में जो डिस्टेंस गिवन है वो 5 यूनिट गिवन है, डिस्टेंस इज गिवन 5। तो स्क्वायरिंग कर दो दोनों तरफ, स्क्वायर कर दिया, फर्स्ट में से फर्स्ट माइनस, सेकंड में से सेकंड माइनस। अभी स्क्वायर क्यों करते हैं पद्मिनी, पता है कि हम स्टार्टिंग में ही स्क्वायर कर देते हैं, क्यों करते हैं पद्मिनी? Do you know?
पद्मिनी आप सुन रहे हो बेटा?
हाँ सर।
स्क्वायर इसलिए करते हैं क्योंकि distance formula में रूट आता है ना, और रूट का स्क्वायर कट जाता है, तो हम स्टार्टिंग में ही स्क्वायर कर देंगे दोनों तरफ। इससे क्या होगा, हमारा रूट खत्म हो जाएगा।
एक्स के वैल्यू
फर्स्ट में से फर्स्ट माइनस, तो रूट सिंबल डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी हमें। और सॉरी जीरो माइनस थ्री आएगा बेटा, एंड एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। ओके बेटा,
हाँ sir.
Here zero minus three Padmini,
three
three का स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस नाइन।
नाइन।
इसको, इसको ओपन करो, मैं क्या लिखूं बोलो मुझे।
X square plus one square minus two x into one.
Very good. किसके इक्वल ट्वेंटी फाइव के? Nine plus x square plus one minus two x किसके इक्वल ट्वेंटी फाइव के इक्वल।
हाँ sir.
अब x square minus two x, nine plus one ten, twenty five इस साइड आके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, is equal to zero. X square minus two x, ten minus twenty five minus fifteen आ जाएगा ना।
हाँ सर।
अभी मिडल टर्म स्प्लिट आती है पद्मिनी,
हाँ सर।
करो फिर इसकी मिडल टर्म स्प्लिट। क्या लिखूं, फिफ्टीन के फैक्टर्स जिनको माइनस करें तो टू आए। बोलिए बेटा,
Three and five
minus three,
plus three
minus five plus three,
plus three
very good. First two में एक्स कॉमन, नेक्स्ट टू में थ्री कॉमन, क्या बच गया, एक्स माइनस फाइव बच गया, और नेक्स्ट टू में थ्री कॉमन, क्या बच गया हमारे पास, एक्स माइनस फाइव। ये सेम है बेटा, क्या आ गया हमारे पास, एक्स प्लस थ्री। ये अलग से जीरो के इक्वल, ये अलग से जीरो के equal. From here x plus three is equal to zero. X की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव आ गई। यहां से एक्स की वैल्यू क्या आ गई, माइनस थ्री आ गई।
माइनस थ्री।
ये टू आंसर्स हैं दोनों के दोनों। अंडरस्टूड बेटा?
हाँ सर।
सर सर ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन थी ना?
ओके, हाँ जी बेटा,
हाँ जी सर।
डिग्री टू थी ना इसकी, अपने आप आई है। Yes Bhumi, good evening.
Sir दो आंसर्स मतलब दो पॉइंट का एक साथ है ना?
X का बेटा, हाँ एक्स की दो वैल्यूज आ सकती। हाँ जी भूमि,
सर मुझे पता नहीं चला सर, ये न्यू सेशन वाला वास्तु का ग्रुप है सर, मैंने गलती से ज्वाइन कर लिया।
ठीक है बेटा।
सर।
हाँ जी।
सर मैं अभी लीव कर दूँ? सर सर मेरा एग्जाम हो चुके हैं।
क्यों धर्म? तो अच्छा, फिर वैसे ही बैठा है।
हाँ सर, मैं ऐसे ही पढ़ रहा था।
नाइन्थ फिर से तो नहीं करनी?
नो सर।
देख ले।
नहीं सर, नहीं।
चलो ठीक है।
Okay sir, good day sir.
Good day बेटा। Find the coordinate of point on the x axis. Padmini, कोई पॉइंट एक्स एक्सिस पे है तो उसके कोऑर्डिनेट किस फॉर्म में होंगे, पता है आपको?
नहीं सर।
एक्स एक्सिस पे y की वैल्यू जीरो होती है तो उसके कोऑर्डिनेट x कॉमा जीरो की फॉर्म में होंगे। Okay,
Okay sir, yes sir.
Find the coordinate of point on the x axis which are at a distance of 17 unit from point 11 minus 8. P और Q के बीच में डिस्टेंस 17 यूनिट है। ठीक है, वही सेम क्वेश्चन बन गया जैसे पिछला सम था।
हाँ सर।
कर लोगे x find?
Yes sir.
मतलब ऑन एक्स एक्सिस, ये याद रखना है बस, y, y is always zero, और वी कैन से जो कोऑर्डिनेट है x कॉमा जीरो की फॉर्म में होंगे। ठीक है,
सर अगर y एक्सिस पर होगी तो x जीरो होगा सर।
ऑन, हाँ बच्चा, on y axis x is zero, मतलब कोऑर्डिनेट किस फॉर्म में होंगे, जीरो कॉमा वाई की फॉर्म में।
यस सर।
तो जो नेक्स्ट सम है हमारा फिफ्थ सम, वो इसी पे बेस्ड है। Find the coordinate of point on y axis. कोई पॉइंट पी ले लिया, वाई एक्सिस पे है तो जीरो कॉमा वाई हो जाएंगे coordinate, which are at a distance of 10 unit from minus eight four. ये 10 यूनिट है, हो जाएगा।
हाँ sir.
Okay, now the sixth sum. Padmini एक चीज ध्यान रखना, इसको करना जरूर है सम्स को अभी, ठीक है, तभी समझ आएंगे, अदरवाइज आएंगे नहीं।
Yes sir. Okay sir.
A point, a point A is at a distance of root 10 unit from the point 43. इसको B point ले लो। Find the coordinate of point A if its ordinate is twice its abscissa. जो x और y की फॉर्म में होते हैं ना, जो x होता है उसको एब्सिसा बोलते हैं, x की वैल्यू को, और जो y की वैल्यू होती है दैट इज कॉल्ड ऑर्डिनेट।
इन्होंने क्या बोला है, क्या लिखा है बच्चे उन्होंने? Coordinate of point A if its ordinate is twice its abscissa. Abscissa को मैं ए ले लेता हूं, अब्सिसा मतलब x की वैल्यू को a ले लिया तो y की वैल्यू क्या होएगी?
B.
नहीं बेटा, twice of abscissa,
2a.
2a। Okay, अब ये रूट टेन गिवन है, मतलब A B is given root ten, squaring both sides, square कर दिया, स्टार्टिंग में स्क्वायर कर देना है।
Yes sir.
तो A B first minus first, A minus four का square plus second minus second, two A minus three का स्क्वायर, रूट टेन का स्क्वायर टेन। इसको ओपन करो बेटा, ए माइनस फोर का whole square, A square plus four square minus two A B, two into A into four, A minus B का होल स्क्वायर, टू ए का स्क्वायर प्लस थ्री का square minus two A B, two into two A into three, इस साइड टेन। ये पता चल गया ना कि रूट टेन का स्क्वायर टेन क्यों आया।
हाँ सर।
ए स्क्वायर फोर का स्क्वायर, यस, आगे,
16 minus 8a
yes
plus 4a square
yes,
plus 9
hmm,
minus 12, 12a is equal to 10.
is equal to A square plus four A square, like terms,
5a square
minus eight A minus twelve A
20a.
minus twenty A,
Okay sir.
sixteen plus nine,
20 plus 25.
very good. Ten इस साइड आके माइनस हो जाएगा, तो टेन उस साइड था, इस साइड आके माइनस हो गया। Five A square minus twenty A plus fifteen आ जाएगा बेटा, is equal to zero.
Sir.
Five common, क्या बच गया?
A square minus 4a plus 3.
Is equal to zero. A square minus four A plus three is zero upon five. A square minus four A plus three is zero आ गया। अब मिडल टर्म स्प्लिट, थ्री के फैक्टर जिनको प्लस करें फोर आए, थ्री एंड वन।
हाँ sir. 3 and 1.
हाँ, अभी कॉन्फिडेंस आया है पद्मिनी, है ना?
हाँ सर।
तेरा स्टेट कौन सा है?
बैंगलोर।
बेंगलोर। हिंदी तो समझ आती है ना?
Yes sir.
ओके,
सर मैं भी वही से हूँ।
अच्छा, पड़ोस में तो नहीं है पद्मिनी के?
सर।
ओके, बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है।
सर बैंगलोर।
<laughs> A is 3 and B A is 1। तो हमने फाइंड क्या करना था? Coordinate of point A. तो coordinate of point A are A and 2A थे ना, अगर 3 है तो 6 एंड और 1 एंड 2, क्योंकि A, A 2A थे ना,
हाँ सर।
अगर 3 हुआ A तो ये कितना हो जाएगा, 3 2 6 हो जाएगा। अगर 1 हुआ तो ये 2 है, मतलब 2 आंसर्स हैं इसके भी, A के दो कोऑर्डिनेट्स बेटा।
Yes sir. Okay sir.
तो 7
सर टीचर मार्क्स दे दी क्या? दे दी क्या दो answer?
क्या
Ma'am sir teacher marks देगी क्या? दो आंसर लिखा है।
तेरे को नहीं देगी और सब सबको दे देगी, ठीक है कलंदर, समझे?
Yes sir.
देगी बेटा, दो आंसर ही आ रहे हैं, पीछे चेक कर ले, डबल आंसर है।
Yes sir.
अब उन्होंने क्या लिखा है बेटा 7 सम में, a point P 2 minus 1 is equidistant from A7 and minus 3A. इसको बच्चे A पॉइंट ले लो, इसको B। इक्विडिस्टेंट का मतलब पता है पद्मिनी?
Yes sir.
ये इसके equal,
Equal.
PA is equal to PB। तो वही सेम चीज स्टार्टिंग में स्क्वायर कर देंगे बेटा।
Yes sir.
स्क्वायर क्यों किया कि स्क्वायर रूट सिंबल खत्म हो जाए। तो PA बताओ, PA स्क्वायर क्या आएगा, यहाँ पे क्या लिखूं मैं,
Two
बोलो?
two minus two minus A
Whole square,
whole square plus minus one minus seven whole square.
Very good. PB square भी बताओ,
Two minus three whole square.
प्लस नहीं हो जाएगा पद्मिनी?
हाँ sir. Plus minus one
हम्म,
minus A whole square.
A प्लस वन लिख दूं बेटा मैं,
हाँ सर।
पता है क्यों? माइनस ए माइनस वन का होल स्क्वायर करेंगे, फिर माइनस का स्क्वायर कॉमन लेंगे तो प्लस ही हो जाएगा, तो ज्यादा बेटर है कि हम इसको पहले लिख दें, ठीक है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
ओके सर। हम्म।
मैंने पहले ही बोला है कि फर्स्ट में से फर्स्ट माइनस, चाहे ए माइनस टू लिख दो, चाहे टू माइनस ए लिख दो, सेकंड में से सेकंड माइनस, चाहे सेवन माइनस माइनस वन कर दो, चाहे माइनस वन माइनस सेवन लिख दो, आंसर सेम आएगा।
हाँ सर।
अब ए माइनस बी का होल स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर, ए का square A square minus two A B, two into two four A, माइनस एट का square plus sixty four, two plus three five, five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। इसको ओपन करो, ए स्क्वायर प्लस वन का square one plus two a b, two a.
हाँ सर।
अब ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट जाएगा जब उस साइड लेके जाएँगे, कट जाएगा ना।
हाँ सर।
Minus four a, four plus sixty four sixty eight, twenty five plus one twenty six plus two a. अब ए वाली टर्म्स एक साइड पे, minus four a minus two a, twenty six, sixty eight उस साइड जाके माइनस, माइनस सिक्स ए, एट में से सिक्स माइनस किए टू आ गया, सिक्स में से two four, minus forty two, minus से माइनस कट गया, a is equal to forty two upon six, cut किया सेवन, ए की वैल्यू कितनी आ गई?
यस। Seven.
Seven, that is answer. Okay,
Okay sir, yes sir.
अब एट सम उन्होंने लिखा है what point on x axis, point P मैंने एक्स एक्सिस पे ले लिया तो इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे? यस पद्मिनी, एट सम में नहीं बच्चे, एक्स एक्सिस पे है तो एक्स कॉमा जीरो नहीं होंगे,
One and zero. हाँ सर। अगर
भूलना नहीं है। On x axis y is zero, ये बताया था ना बेटा मैंने।
हाँ सर, हम वन नहीं ले सकते हैं सर।
हाँ जी बेटा, नहीं ले सकते वन, एक्स कॉमा जीरो आएगा, on y axis zero comma y आएगा, ठीक है, याद रखना है इसको,
Okay sir, yes sir. Okay sir.
नहीं तो बेंगलोर आके पिटूँगा तेरे को मैं, समझे?
याद रखूँगी सर। यस सर।
ठीक है, बाकी पढ़ाई के साथ साथ एंजॉय भी करना है, ये नहीं है कि
सर मुझे मैथ्स बिल्कुल पसंद नहीं है सर, मैं डरती हूँ मैथ्स से।
कोई बात नहीं बेटा, स्टार्टिंग से करेगी ना तो डर सारा खत्म हो जाएगा,
बल्कि तो हमेशा एग्जाम के पिछले दिन बैठकर रोती हूँ सर, कल मैथ्स एग्जाम में मुझे इतना डर लगता है।
नेक्स्ट ईयर नहीं लगेगा।
हाँ सर।
ओके, ये मेरा प्रॉमिस है तेरे साथ।
Yes sir. Okay sir.
हाँ, तो मैं तेरा फेवरेट सब्जेक्ट बनेगा, ये भी मैं बहुत, बहुत बता रहा हूँ तेरे को,
ठीक है सर।
बस मेरे अकॉर्डिंगली चल पड़ना।
सर आपने कभी मैथमेटिशियन का सोचा है क्या बनने का?
क्या क्या क्या?
सर मैथमेटिशियन बनने का सोचा है?
नहीं बेटा, मेरी अच्छी वाली जॉब है, वही कर लूँ मैं, वही बहुत है। <laughs> ठीक है,
Yes sir.
ये तो सिर्फ हॉबी है मेरी एक टाइप से टीचिंग तो, बाकी 21 इयर्स हो गए हैं कॉन्टिन्यूसली, इसलिए छोड़ नहीं सकता मैं teaching.
Yes sir.
P A square is equal to P B square. First में से first minus x minus seven का स्क्वायर प्लस जीरो माइनस सिक्स का स्क्वायर। पी बी स्क्वायर क्या आएगा पत्नी?
X minus 3 the whole square,
चांटा खाना है?
x plus 3 the whole square
हाँ, plus
plus 0 minus 4 the whole square.
X minus seven का होल स्क्वायर क्या आएगा?
X square plus 7 square minus 2x, uh, 2x into 7.
And zero minus six minus six का square.
36.
Same here a plus b का होल स्क्वायर, एक्स स्क्वायर थ्री का square nine plus two a b six x, zero Minus four minus four minus four का स्क्वायर सिक्सटीन, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल, सेवन का square forty nine minus fourteen x plus thirty six is equal to nine plus sixteen twenty five plus six x Minus fourteen x, six x इस साइड आके माइनस हो गया ट्वेंटी फाइव, फोर्टी नाइन उस साइड जाके माइनस हो गया, थर्टी सिक्स उस साइड जाके माइनस हो गया।
Yes, sir. 16. 16. Yes, sir.
अब दोनों माइनस के हैं तो ऐड हो जाएंगे, माइनस ट्वेंटी एक्स, यहाँ ट्वेंटी फाइव, दोनों माइनस के हैं, nine six fifteen, one carry, four four eight. मतलब हमेशा जब तीन टर्म्स हैं तो पहले माइनस नहीं करना, जो सेम साइन वाली टर्म्स हैं उनको ऐड करना है। जैसे ये दो नेगेटिव टर्म थी तो इनको ऐड करो, साइन उसके आगे माइनस का। अब एक प्लस है एक माइनस है तो सब्ट्रैक्ट होंगे बेटा।
ठीक है सर।
माइनस कितना आएगा? सिक्सटी आ जाएगा,
Yes sir.
माइनस से minus cancel, sixty upon twenty,
X is 3.
तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया? थ्री आ गया।
3.
दैट इज आंसर। मतलब उन्होंने क्या पूछा था? Find the point on x axis था ना, तो x is equal to three answer नहीं लिखना, देयरफॉर पी थ्री कॉमा जीरो, क्योंकि यहाँ पे था ना देखो एक्स कॉमा जीरो था, तो three comma zero be a point on x axis, ऐसे लिख देना लास्ट में।
हाँ sir. ठीक है सर। Yes sir.
हाँ जी Shivam, how are you?
Fine sir, thank you.
Sir नए नए बच्चे कहाँ से आ रहे हैं?
ये नए नए बच्चे नेक्स्ट ईयर के लिए हैं।
नाइन्थ सम, तुम्हारे सबके तो एग्जाम हो गए हैं, साथ वालों के अप्रोक्सीमेट सबके हो गए हैं, मुस्कान को छोड़, मुस्कान का 28 को है ना?
सर मेरे तो कल से हैं सर, पहला मैथ का ही है।
अच्छा, कल पहला मैथ का ही है।
ट्वेंटी एट को है।
Yes sir.
Okay, find a point on Y axis.
sir कल मेरी एग्जाम फिनिश हो जाएगी सर।
कल मैथ,
सर नाइन्थ में ज्वाइन है, कल एग्जाम है, फिर कैसे होगा?
पद्मिनी कल है तेरा मैथ का एग्जाम?
हो जाएगी सर, पूरी एग्जाम कंप्लीट हो जाएगी मेरी सर।
नहीं, मैथ का हो चुका है,
हाँ सर, हो चुका है।
फिर तो अभी क्यों कर रही है फिर?
सर ये ये चैप्टर नहीं, एग्जाम के लिए नहीं था सर।
अच्छा, नहीं फाइनल अभी होने हैं कि हो गए हैं?
नहीं सर, ये प्री फाइनल्स है।
अच्छा, फाइनल तो होने हैं ना अभी।
हाँ सर।
ओके, फाइनल में तो आएगा ना ये,
हाँ।
फिर ठीक है। Find a point on y axis which is equidistant from this and this. Y axis पे कोऑर्डिनेट्स किस फॉर्म में होंगे Padmini?
Zero zero comma y.
Very good. Equidistant from 5 2 and minus 4 3.
Yes sir.
वही सेम जैसे लास्ट क्वेश्चन किया, अपने आप करोगे बेटा। पी ए पी बी के इक्वल, उनके स्क्वायर भी इक्वल, मैं नहीं करवाऊंगा, ठीक है।
ठीक है सर। हाँ sir.
Tenth sum, a point Q, uh, sorry P lie on x axis and another point Q lie on y axis. Write the coordinate of P. देखो P point कहाँ पे लाई कर रहा है? X axis पे, तो P के कोऑर्डिनेट क्या होंगे? पद्मिनी बोलो।
Zero
ओए, x axis पे कोऑर्डिनेट किस फॉर्म में होते हैं?
x minus x comma zero.
Q के,
Zero comma y.
बस। अब पहला पार्ट जो पूछा उन्होंने, ऑर्डिनेट का मतलब क्या होता है पता है ना?
Y axis.
हाँ, y एक्सिस नहीं, y की वैल्यू।
Okay sir.
P में y की वैल्यू कितनी है?
Zero है।
Answer. Second, write the abscissa of Q.
Zero.
Abscissa का मतलब x की वैल्यू, दैट इज 0।
हाँ सर।
अब थर्ड पॉइंट, थर्ड पार्ट उन्होंने क्या बोला है? If the abscissa of P is minus twelve, तो P के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे?
Abscissa of P is minus twelve, तो P के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे बेटा?
No.
Minus twelve comma zero,
Sir zero.
minus twelve comma zero ना।
हाँ sir.
And the ordinate of point Q, Q जो पॉइंट है उसके ऑर्डिनेट कितना है? माइनस सिक्सटीन। ऑर्डिनेट मतलब y की value zero comma minus six.
Zero comma minus sixteen.
जो कहते हैं पी क्यू की लेंथ फाइंड करो, हो जाएगी
हाँ sir, distance formula.
X two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। कर लोगे फाइंड?
हाँ sir.
Eleventh, show that point P Q R are the vertices of isosceles triangle. तो आइसोसेलेस ट्रायंगल कौन सी होती है पत्नी?
जिस ट्रायंगल में टू साइड्स इक्वल होंगे।
अब यहां पे क्या दिया उन्होंने, देखो P Q R, P के कोऑर्डिनेट जीरो कॉमा फाइव, Q के कोऑर्डिनेट फाइव कॉमा टेन और R के कोऑर्डिनेट सिक्स कॉमा थ्री। तो थ्री टाइम distance formula लगाएंगे, पी क्यू फाइंड करेंगे, क्यू आर फाइंड करेंगे, आर पी फाइंड करेंगे।
सर।
फर्स्ट में से P, और जब पी क्यू फाइंड करना है तो P एंड Q की हेल्प। फाइव माइनस जीरो का स्क्वायर फाइव स्क्वायर, मैं शॉर्टकट में चल रहा हूं अभी। फाइव माइनस टेन माइनस फाइव का स्क्वायर कितना आ गया?
हाँ sir.
ट्वेंटी फाइव प्लस ट्वेंटी फाइव, सीधा फिफ्टी लिख दिया मैंने। Q R six minus five one, one का square one, three minus ten seven, seven का square
seven. forty nine.
R P six minus zero six, six का स्क्वायर थर्टी सिक्स, थ्री माइनस फाइव टू, टू का स्क्वायर फोर, रूट फोर्टी। अब ये देखो दो वैल्यूज इक्वल है ना, here P Q is equal to Q R, इस ट्रायंगल की ये दो साइड्स इक्वल आ गई हैं।
हाँ सर। हाँ sir.
Therefore yes, triangle is an isosceles triangle.
Isosceles triangle.
हो गया proof. understood?
Yes sir. हाँ सर।
Twelfth sum, prove that point PQRS are the vertices of rectangle PQRS.
Sir ये भी हम four times distance formula apply करेंगे और देखेंगे ना सर?
हाँ जी बेटा, अभी जस्ट वेट, अभी मैं समझाता हूँ। ओहो, जीरो कॉमा फोर, क्यू के कोऑर्डिनेट हैं सिक्स कॉमा टू, आर के हैं थ्री कॉमा फाइव, एस के हैं minus three comma minus.
sir बैकग्राउंड से आवाज आ रही है।
कैसे?
सर आवाज आ रही है कुछ लगड़ने की।
नहीं बेटा, पी क्यू फाइंड हो जाएगा, क्यू आर फाइंड कर लेंगे, आर एस फाइंड कर लेंगे, एस पी फाइंड कर लेंगे। P Q, Q R, R S, S P find हो जाएगा ना।
हाँ सर।
पी क्यू और आर एस आपस में इक्वल आ जाएंगे। अगर ये दोनों इक्वल आते हैं और ये दोनों आपस में इक्वल आते हैं, Q R and S P, तो ये क्या बन जाएगा? रेक्टेंगल बन जाएगा।
रेक्टेंगल बन।
प्रूव करना है ना, नहीं sorry, six time distance formula लगाना पड़ेगा बेटा। पी आर
क्यों सर?
डायगोनल भी इक्वल होने चाहिए, रेक्टेंगल के लिए डायगोनल भी इक्वल होने चाहिए बेटा, ये आपस में इक्वल, मतलब सिक्स टाइम हमें distance formula लगाना पड़ेगा।
ठीक है सर।
ये साइड इसके इक्वल, ये साइड इसके इक्वल और डायगोनल्स आपस में इक्वल आ जाएं तो वो रेक्टेंगल बनेगा। कर लोगे?
हाँ sir.
Thirteen sum, prove that point A B C are the vertices of right angle isosceles triangle. उसके बाद उसका एरिया भी निकालना है। ये है बेटा, सबसे पहले ए बी फाइंड करेंगे, शॉर्टकट में कर दूं ए बी फाइंड।
हाँ सर।
फर्स्ट में से first, one plus three four, four का square sixteen, minus three minus zero, minus three का square plus nine, root twenty five आ गया, five unit.
Yes sir.
B C four plus three seven, seven का square forty nine, one minus zero one, one का स्क्वायर वन, रूट फिफ्टी आ गया। इसको रूट फिफ्टी ही रहने दो एक बार। C A first minus first, four minus one three, three का square nine, one plus three four, four का स्क्वायर सिक्सटीन, रूट ट्वेंटी फाइव आ गया, फाइव यूनिट आ गया। अब यहां देखो बच्चे, ये दो साइड्स इक्वल है तो आइसोसेलेस ट्रायंगल तो बनी गई है।
हाँ सर।
और रह गया राइट एंगल। तीनों में से कौन सी वाली साइड बड़ी है, बिगर कौन सी है तीनों में से?
बीसी।
तो बीसी का स्क्वायर अलग से फाइंड करो। बीसी की वैल्यू रूट फिफ्टी आई थी ना, उसका स्क्वायर करेंगे तो फिफ्टी आ जाएगा।
हाँ सर।
और जो दो स्मॉलर साइड्स हैं, ये और ये, इनके स्क्वायर्स का सम करो। पाइथागोरस थ्योरम पता है ना आपको?
हाँ सर।
Twenty five plus twenty five
fifty.
fifty. अब ये चीज इसके इक्वल आ गई, तो मतलब बी सी स्क्वायर इसके इक्वल आ गया। Now B C square is equal to A B square plus C A square. Therefore triangle ABC is and, and इसके साथ ही लिख देना AB is equal to AC.
ठीक है सर।
AB और AC equal proof किए हैं ना। Therefore triangle ABC is an isosceles right angle triangle.
हाँ सर।
ये दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई करती है। अंडरस्टूड? ये लिखना है, ऐसे करना है बेटा।
हाँ सर।
ये
ठीक है सर।
फोर्टीन सम तुम अपने आप करोगे, फिफ्टीन भी अपने आप करोगे। फोर्टीन में क्या है बता देता हूं कि क्या हमें हमारे पास क्या आना चाहिए। ए बी सी डी चारों साइड्स बच्चे फोर टाइम distance formula लगाएंगे, चारों साइड्स आपस में इक्वल आ जाएंगी और डायगोनल्स आर आल्सो इक्वल, मतलब सिक्स टाइम distance formula लगा के कर लोगे ये कंडीशन सेटिस्फाई?
हाँ सर।
सर हो जाएगा।
सर अगर हम चार टाइम करें distance formula यूज करेंगे तो वो हो जाएगी ना सर?
नहीं बेटा, डायगोनल भी करने पड़ेंगे।
ठीक है सर।
देखो मैं एक चीज समझाता हूं, अगर सिर्फ पैरेललोग्राम बोला हो तो ये साइड इसके इक्वल, ये साइड इसके इक्वल और डायगोनल इक्वल नहीं होते।
हम्म,
रेक्टेंगल में अपोजिट साइड्स इक्वल और डायगोनल भी इक्वल होते हैं। और रोम्बस में चारों साइड्स इक्वल, डायगोनल इक्वल नहीं होते, बट स्क्वायर में चारों साइड्स इक्वल और डायगोनल भी इक्वल होते हैं।
हाँ सर। ठीक है सर।
फिफ्टींथ, फिफ्टीन भी सेम है, सिर्फ A B B C C D D A equal करना पड़ेगा। ठीक है,
हाँ सर।
आज के लिए इतना ही एनफ है। फिफ्टीन सम्स कर लोगे,
कर लूंगी सर।
पर कर लेना, ये ना हो कि कल मेरे को आके बोले कि नहीं मेरे को टाइम नहीं मिला।
नहीं सर, मैं करूंगी।
कल को मैं कंप्लीट करवा दूंगा बेटा ये चैप्टर तेरा।
हाँ ठीक है सर।
ठीक है,
यस सर।
ओके बेटा। मुस्कान कोई डाउट बेटा तेरे को?
Thank you.
मुस्कान
नहीं सर, नहीं नहीं सर।
ठीक है बेटा, चलो
आप कहाँ पर रहते हैं सर?
मैं अपने घर में रहता हूँ। <laughs>
सर आप कौन से स्टेट में रहते हैं?
पंजाब में बेटा।
ठीक है सर।
<laughs> चलो अभी कर लेना बेटा, ठीक है।
थैंक यू सर। हाँ कर लूंगी सर।
टाइम कितना टाइम हो गया तेरे को वीडियोस देखते हुए?
सर मैं एक साल से देख रही हूँ सर।
एक साल से देख रही है और कांटेक्ट अभी किया है, है ना ट्यूशन के लिए।
सर एक्चुअली वो क्या हुआ था मुझे कांटेक्ट कांटेक्ट करना था पर लेकिन ऑनलाइन क्लासेस चल रहे थे कभी कभी मैं स्कूल जा रही थी मुझे टाइम ही नहीं मिल रहा था सर। इसलिए।
नहीं, इवनिंग को कौन सी क्लास होती है स्कूल की?
सर स्कूल की कोई क्लासेस नहीं होती है सर पर लेकिन इवनिंग मुझे क्लासिकल म्यूजिक की क्लासेस होती थी और मैं घर के पास एक ट्यूशन ट्यूशन के लिए जाती थी और उन वो अच्छे से पढ़ा नहीं रहे थे सर। इसलिए मुझे बहुत ऐसा बहुत सारी चीजें हो रही थी सर मेरी लाइफ में।
चलो कोई बात नहीं, अभी टेंथ में ऐसे नहीं करना, ठीक है? टेंथ में स्टार्टिंग से ही मोस्ट प्रोबेबली टाइम।
हाँ। मैंने पापा को कह दिया है सर कि अब ये फाइनल ट्यूशन है ये मुझे बहुत पसंद आई और मैं ये इसे छोड़ूँगी भी नहीं।
ठीक है, पकड़िए रखना, ठीक है, मान लेना रस्ते से।
थैंक हाँ सर।
<laughs>
Thank you sir.
ओके बेटा, बाय।
Bye sir.